आज की हमारी रेसीपी है मेथी के पराठे तो देखिए कितने यम्मी लग रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी है और मेथी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी रहती है तो आप जरूर्ट रहे कीजिएगा यह देखिए मैंने गेहु का आटा ले लिया था गेहु का आटा लेना हमको देड कके कुछ करीब लिया था मैंने गेहु का आटा यह देखिए आप ज्यादा या कम ले सकते हो इसमें मैंने पाच या छे बना लिये थे इतने आटे में यह बेसन का आटा है यह देखिए दो चमजी दालना है छोटे वाले जो चमज आते वो द कर लिया था और अहरी मिर्च को भी बारिकक कट कर लिया था मिर्च अपने टेश्ट के सदी हिसाप से लीजिएता बॉक से और मैंने इसमें ज़िएусаी पहला था यह देखेven कि सी अजवाइन दाला में पहल करना में ट के छाल जीक कर देखेंक ब्रेक्व एस से अधा लूंगी मैं इसमें हल्दी दाली आदी चमच और लाल मिर्च भी आदी चमच ही दाली है मैंने इसमें ये देखें मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से दालिएगा थोड़ी मैंने हरी मिर्च दालिए थोड़ी लाल मिर्च दालिए उस हिसाब से आप दालिएगा कम्या जादा दाल सकते हो और अच्छे से पानी दाल के मिक्स कर लेना है यह मैंने धनिया पॉडर दाला इसमें आदा चमच और आदा चमच ही जीरा पॉडर दाला था और मेथी को मैंने अच्छे से धो लिया था कट कर लिया है बारीक इसको देखो बारीक कट कर लिया है अच्छे से धो लिया था दो तीन पानी से धो लेना क्योंकि इसमें मिट्टी रहती है और इसका पानी पुरा ड्राय कर लेना हमको और फिर बारीक कट करके ज्यादा भी ब मिक्स कर लेंगे और जैसे आटा गुनते वैसा गुन लेना हमको यह देखिए पानी जितना ज़रुत पड़ी उतना दाल दीजिएगा और थोड़ा सा ओईल भी दाला था एक चमज ओईल दाला था मैंने इसमें अब मैं जैसे चपाती या रोटी बेलते वैसा बेल लेना इसक और अपने शेप के हिसाब से आप बेल लेना मैंने इसको गोल राउंड ही बेला था और चाकू से मैंने कट कर लिया था इसको शेप दे दिया था यह देखिए ज्यादा पतला भी मत करना और ज्यादा मोटा भी मत रखना मीडियम ही रखना इसको और मैंने फ्राइपैन को होने के लिए रख लिया था अब मैं इसको डाल दूंगी उसमें सेक लूंगी और अब तेल या घी कुछ लगा सकते हो मैंने घी लगाया था इस पर यह देखिए मैंने घी से इसको फ्राइ किया था तो आप तेल से या घी से दोनों से आपको जो चाहिए उससे फ्राइ कर ले अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ शेयर कीजिए मेरे चैनल पर नए है तो सबस्क्राइब जरूर कीजिए यह देकिए घी है डाला मैंने घी की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है देशी घी की तो आप जाके देख लेना यह देखे दोनों साइट से घी लगा के मैंने इसको फ्राय कर लिया था और भी शेप का बेल सकते हो मैंने बेला था पर वीडियो मेरे पास से डिलीट हो गई यह देखे स्क्वायर या ट्राइंगल में आप बेल सकते हो तो बहुत अच्छा लगता है आप ज़रूर ट्राइ कीजेगा और लाइक ज़रूर कीजिए यह देखे रेडी हो चुका है और यह मैंने जैसे के बुला चाकू से कट कर लिया था तो मैं आपसे मिलती उन्यू रसीपी के साथ तब तके लिए अल्लाफिस ठैंस पर वाचिंग कीप सपोर्टिंग